कॉंग्रेस मुंबई यूमन राइट सेल के मुंबई अध्यक्ष के जाने के बाद अध्यक्षपत को लेकर घमासान तीज हो गई है हाला कि चुनावी माहूल को देखते हुए कारेकरता और पदाधिकारी कॉंग्रेस को मजबूत करने में लगे हुए थे पर अब एक बार फिर 24 अप्टोबर को मुंबई अध्यक्ष पत को लेकर पदाधिकारियों में उच्छुपता देखने को मिल रही है कॉंग्रेस यूमन राइट्स सेल के मुंबई उपध्यक्ष युनुस खान और पदाधिकारियों का क्या कहना है आई ये सुनते है माशाला मेरी बातों को सुनती है और मैं भी उनके लिए दिलो जान से उनके लिए लगाओ रखता हूँ इसलिए खास करके मैं चाहता हूँ कि इसमें ज्यादा समय ना दूँ और इसके बारे में ज्यादा टिपड़ी ना करूँ खाली खाली इतना मैं कहूंगा कि देखे जो भी घमासान है मुंबई अध्यक्ष के पत के लिए ये कही ना कहीं 24 तारीक तक ही रहेगा क्योंकि हमारे जो हाई कमान आये थे आला कमान आये थे हमारे कुरेशी साब जो आये थे और उसके बाद में जो भी होगा हम आगे का बात बढ़ाएंगे मुझे कोई दिक्कत नहीं आला कमान जो निरने लेते हैं वो निरने के उपर हमें खरा उतरना है क्योंकि हमारे बड़े हैं बरिष्ट हैं वो जैसा भी फैसला करेंगे हमें मनजूर है लेकिन मैं एकी बात हूं कि आज जो घमार्षान चल रहा है मुझे ऐसा लगता है कि कहीं न कहीं मैं अच्छे लोगों के हाथ में ही ये चाहता हूं हम आला कमान से गुजारिश करेंगे कि अच्छे लोगों के हाथ में यह सौपा जाए कि बहुत बड़ी जीमेदारी है मुंबई मुंबई है बुरे लोग सभी रहते हैं लेकिन ऐसा हमें अध्यक चाहिए जो अच्छे और बुरे दोनों को सीने से लगा के और अपने कॉंग्रेस पार्टी में जोड़े और उनकी बातों को सुने किसी के उपर गुरूर घमन तकबूर तकवा ना करे और किसी को किसी की आउकात ना अधिशा में करना है पर जो हमारे महाराष्ट्य अध्यक्ष है असिफ कुरिशी सब उन्हें मीटिंग लिए और मॉलना अबरर साबको अध्यक्ष बनाया है और उनको 24 तक उनको काला विदी दिये के इलेक्षिन कतम उने तक उसके रिजल्ट आने तक 24 तरीक तक वह अध्य करेंगे कौर कमिटी को बुलाएंगे उनका मत जाने और उनके बाद डिसाइड करेंगे कौन अध्यक्ष बनेगा और उसके पाद फिर से जो हमारा काम था जो मानो हग के लिए मानो अधिकार के लिए हम काम कर रहे थे फिर से वैसे अच्छा काम करके human rights stream को आगे बढ़ाई आप सो क्या लगता है कि इसको बनना चाहिए हो अधिक्ष मन जाए पर सबने अपने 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 रिज्यूम दिये जो जो कैंडिडेट इच्चुक है उन्होंने अपने अपने रिज्यूम बेच दिये महराष्टर ऑफिस में आप वो सर डिसाइड करेंगे कि वो किनको आएक्समास तेड़ किसको